दोस्तों, jaiprakash power ventures limited की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज भी काफ़ी बड़ी गिरावट हो रही है, लेकिन इस गिरावट के बीच में बहुत ज़्यादा चौंकाने वाली खबर निकल के आ रही है। आखिर इस गिरावट के पीछे वजह क्या है वो समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से, और क्या इस गिरावट का फ़ायदा उठा के हमें jp power में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। वैसे jp power फिलहाल तो एक छोटा सा penny stocks है क्योंकि प्राइस की काफ़ी कम है। एक समय जो स्टॉक 140 के आसपास हुआ करता था वो मात्र 13 के आसपास है। तो क्या इसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है? तो जो सबसे बड़ी बात है कि इसके अंदर पॉजिटिव पहलू क्या और इसके निगेटिव पहलू क्या है उसको समझना चाहिए आपको, जिससे आपको एक अंदाज़ा लग सकता है कि क्या इस penny stocks में इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। वैसे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। इस समय सरकार चाह रही है कि थर्मल पावर प्लांट से जो पोल्यूशन हो रहा है उसको कम किया जाए, लेकिन एक जो लेटेस्ट रिपोर्ट निकल के आ रही है वो थोड़ी सी चौंकाने वाली है। क्या है रिपोर्ट उसको समझेंगे, उसका क्या नुकसान हो रहा है वो भी जानने की कोशिश करेंगे। वैसे तो सरकार ने अपनी तरफ से क्लियर कर दिया है कि आने वाले समय में भी वो थर्मल पावर प्लांट की कैपेसिटी को बढ़ाएंगे, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन जिस तरह से बढ़ रहा है उसको पूरा करने में सबसे बड़ा योगदान थर्मल पावर प्लांट का ही है। इस समय भी पूरी ऊर्जा की जो जरूरत है उसमें 73% योगदान अकेले थर्मल पावर प्लांट का है। तो सरकार इस समय क्लियर कर चुकी है, लेकिन पोल्यूशन कम करना चाहते हैं, उसके लिए रास्ते तलाशे जा रहे हैं। अब आज बाजार में शानदार तेजी है और इसके पीछे वजह भी है कि ऑलरेडी हमने देखा है कि पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन से एफआई बाजार में जम के खरीदारी शुरू कर चुके हैं। ऐसे में बाजार में खरीदारी का मौका भी बन रहा है, अच्छे स्टॉक में दाव लगाया जा सकता है। तो इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी लगभग पौने तीन का टाइम है। बीएसई सेंसेक्स की बात करें तो ज़बरदस्त तेजी बनी हुई है। 66,816 के स्तर पे 642 पॉइंट की बम्पर तेजी, यानी 0.97% अप पर है बीएसई सेंसेक्स। तो काफ़ी दिन के बाद शानदार तेजी बनी और लगभग 1% के आसपास की तेजी है। बीएसई एनर्जी में भी देखें तो आपको तेजी देखने को मिलेगी। इस समय 9025 के स्तर पे 0.76% की तेजी है। तो एनर्जी सेक्टर में तेजी है लेकिन बाजार के मुकाबले कम है। अब jp power की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत 13.55 पर हुई, पॉजिटिव शुरुआत हुई क्योंकि क्लोजिंग कल की 13.50 के आसपास थी। इंट्राडे में 13.65 का हाई भी बना, लेकिन जो लो है वो 13 का है। अभी इस समय 13.05 के आसपास स्टॉक है, जहाँ पे 3.33% की गिरावट देखने को मिल रही है। तो लगभग 3.5% के आसपास की गिरावट है। बहुत दिन के बाद आज वॉल्यूम में ज़बरदस्त उछाल देखने को मिल रहा है। पिछले एक महीने पहले इसका 32 करोड़ का वॉल्यूम था, 10 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 12 करोड़ का वॉल्यूम था, 4 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी।
कल मात्र सेवन करोड़ का ही वॉल्यूम होता, थ्री करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी, लेकिन आज बाजार अभी शुरू है दो बजे के आसपास ही ट्वेंटी वन करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम हो चुका है। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में jp power नंबर दो पे है। नंबर एक पे आपको I R D A दिखाई देगा, मतलब इंडियन रिन्यूएबल एनर्जी, जिसकी आज लिस्टिंग हुई है, बम्पर लिस्टिंग हुई है। और आप देख सकते हो जिसको भी I P O में शेयर लगे उनके लिए ज़बरदस्त मौका है। आप देख ही सकते हो कि स्टॉक 87% का बम्पर रिटर्न दे रहा है इस समय, तो काफ़ी ज़बरदस्त। जिसको भी आप देखें तो I P O में शेयर लगे उनके लिए तो बल्ले बल्ले हो चुके हैं। अब यस बैंक नंबर तीन पे आज पॉजिटिव माहौल थोड़ा सा बना हुआ है, वोडाफोन आइडिया नंबर चार पे है और पाँच नंबर पे श्रीराम ईपीसी दिखाई देगा। तो jp power आज वॉल्यूम टॉपर में नंबर दो पे दिखाई दे रहा है। इसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो 5.15, 52 वीक का लो है, लेकिन हाई जो है वो 15 का है। फिलहाल स्टॉक अपने ऊपरी लेवल से लगभग आपको दो रुपये नीचे मिल रहा है। अब यहाँ पे जो लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है तो centre for science and environment की तरफ से जो रिपोर्ट जारी की गई, जिसमें कहा गया कि 11 कोल बेस्ड जो थर्मल पावर प्लांट है जो 300 किलोमीटर की दूरी के अंदर है दिल्ली से, वो बहुत ज़्यादा पोल्यूशन फैला रहे हैं। यानी उन्होंने अभी तक पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए अपनी तरफ से कोई रास्ते नहीं तलाशे हैं। यानी सरकार की तरफ से कहा गया है कि नई टेक्नोलॉजी लाई जाए, नई टेक्नोलॉजी को ऐड किया जाए और पोल्यूशन को कम किया जाए। लेकिन यहाँ पे जो लेटेस्ट अपडेट है कि दिल्ली से जो छटे हुए 300 किलोमीटर के रेडियस में जो भी आप देखें तो जो पावर प्लांट है वो 11 वो बहुत ज़्यादा इस समय पोल्यूशन फैला रहे हैं। तो इस स्टडी में कहा गया है कि सिर्फ दो प्लांट है वो यहाँ पे एफ जी डी का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पे इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि सिर्फ दो पावर प्लांट है वही एफ जी डी का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है और इसका इस्तेमाल बाकी पावर प्लांट इस टेक्नोलॉजी को अभी तक ऐड नहीं किया। और इसके पीछे वजह भी है, पावर प्लांट के पास इस समय सफिशिएंट फंड नहीं है, बहुत सारे पावर प्लांट लॉस में भी चल रहे और इसी वजह से वो नई टेक्नोलॉजी ले नहीं पा रहे, उसके लिए काफ़ी बड़ा खर्च करना पड़ रहा है। तो ये जो पावर प्लांट है इसमें देखें तो Indira Gandhi super thermal power project, Mahatma Gandhi thermal power station, इसके अलावा Panipat TPS, Rajiv Gandhi TPS, Yamunanagar TPS, इसके अलावा देखें तो राजापुरा थर्मल पावर प्लांट, इसके अलावा Talwandi Sabo TTP, Guru Hargobind Singh TPS, Ropar TPS Punjab का, फिर दादरी का पावर प्लांट और हरदूगंज। तो ये जो पावर प्लांट है इस समय देखें तो आज बहुत ज़्यादा पोल्यूशन कर रहे हैं। फिलहाल जिसने भी एफ जी डी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल किया उसमें दो है, महात्मा गांधी टी पी एस और दादरी टी पी एस, इन्होंने अभी एफ जी डी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। तो आप देख सकते हो कि इसकी वजह से पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है और सरकार चाहती है कि थर्मल पावर प्लांट से जो भी पोल्यूशन है उसको कम किया जाए ताकि आने वाले समय थर्मल पावर प्लांट से ऊर्जा बनने में उसको जारी रखा जा सके।
अब jp power तो ऑलरेडी अपनी तरफ से सारी कोशिशें भी कर रहे हैं। अब एक बार हम jp power के निगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट को समझ लेते हैं। तो पहला पॉइंट आपको पॉजिटिव दिखाई देगा, वो है एनुअल रिवेन्यू, जिसमें 21.86% की शानदार वृद्धि है, जो लास्ट ईयर 5,922 करोड़ के आसपास था। सेकंड पॉइंट निगेटिव और वो है क्वार्टरली रिवेन्यू, जिसमें 2.57% की गिरावट हुई है, जो ईयर ऑन बेसिस पे 1,359 करोड़ के आसपास था। तीसरा पॉइंट फिर से निगेटिव और वो है एनुअल नेट प्रॉफिट, जिसमें 48.44% की गिरावट देखने को मिली, जो लास्ट ईयर 55.42 करोड़ के आसपास था। एक पॉइंट और निगेटिव और वो है क्वार्टरली नेट प्रॉफिट, जिसमें 8.96% की ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिली है, जो 68.66 करोड़ के आसपास था। लेकिन अगला पॉइंट पॉजिटिव और वो है स्टॉक की प्राइस, जिसमें 73.03% की शानदार वृद्धि देखने को मिल रही है। एक पॉइंट फिर से निगेटिव और वो है प्राइस टू अर्निंग रेशियो, जो minus five thousand four hundred twenty six point four three है और ये इसके लिए एक निगेटिव पॉइंट बन रहा है। अगला पॉइंट आपको फिर से पॉजिटिव दिखाई देगा और वो है डेट टू इक्विटी रेशियो, जो पॉइंट सेवन टू है, लेस देन वन है और ये इसके लिए एक पॉजिटिव बनता पॉइंट दिखाई देगा। अगला पॉइंट आपको फिर से निगेटिव दिखाई देगा, वो है रिटर्न ऑन इक्विटी यानी आर ओ ई, तो पॉइंट एट थ्री है, लेस देन टेन परसेंट है और इसीलिए ये निगेटिव पॉइंट बनता जा रहा है। एक पॉइंट पॉजिटिव और वो है म्यूचुअल फंड की होल्डिंग इंक्रीज हुई है लास्ट क्वार्टर में। इसके बाद एक पॉइंट आपको न्यूट्रल दिखाई देगा, वो है प्रमोटर की शेयर होल्डिंग बढ़े में प्रमोटर की होल्डिंग अनचेंज है 24% के आसपास। एक पॉइंट फिर से आपको पॉजिटिव दिखाई देगा और वो है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, जो 2.24 है, हायर देन 1.5 है, तो ये इसके लिए एक पॉजिटिव पॉइंट है। एक लास्ट पॉइंट निगेटिव और वो है प्रमोटर के गिरवी शेयर 79% के आसपास है। अब यहाँ पे टोटल अगर हम निगेटिव पॉइंट की बात करें तो आपको यहाँ पे 6 निगेटिव पॉइंट दिखाई देंगे। अगर हम बात करें पॉजिटिव पॉइंट की तो आपको 5 पॉजिटिव पॉइंट दिखाई देंगे, यानी लगभग बैलेंस है। एक पॉइंट निगेटिव ज़्यादा है, एक पॉइंट न्यूट्रल भी है, तो कुल मिला के फ़िलहाल इसमें आप ज़्यादा चिंताजनक बात नहीं है jp power के लिए, क्योंकि ऑलरेडी ये तो पेनी स्टॉक बना हुआ है, तो यहाँ से संभावना पॉजिटिव बनी हुई है। अब चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ जो बहुत ज़्यादा चौंकाने वाली है। तो सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट पर थर्टीन पॉइंट थ्री जीरो की प्राइस है thirty lakh forty five thousand शेयरों की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। फिर दस बजकर पैंतालीस मिनट पर थर्टीन पॉइंट टू जीरो की प्राइस है thirty four lakh fifty two thousand शेयरों की एक बिकवाली हुई। उसके बाद दस बजकर उनपचास मिनट पर थर्टीन पॉइंट वन फाइव की प्राइस है thirty six lakh eighty nine thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई। तो फिर दस बजकर पचास मिनट पर थर्टीन पॉइंट टू जीरो की प्राइस से thirty three lakh sixty seven thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी हुई। उसके बाद ग्यारह बजकर तिरपन मिनट पर थर्टीन पॉइंट फोर जीरो की प्राइस से thirty lakh ninety seven thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। उसके बाद ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर थर्टीन पॉइंट फाइव जीरो की प्राइस से forty one lakh forty seven thousand शेयरों की एक ज़बरदस्त खरीदारी हुई।
उसके बाद 12 बजे 13.55 की प्राइस से thirty five lakh fifty seven thousand शेयरों की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। फिर बारह बजकर एक मिनट पर थर्टीन पॉइंट फाइव फाइव की प्राइस से thirty nine lakh ninety five thousand शेयरों की बम्पर खरीदारी हुई। तो ये क्लियरली आप समझ ही सकते हो कि भले ही आज शेयर की प्राइस में गिरावट हो, लेकिन डील सारी की सारी खरीदारी की, यानी बड़े फंड हाउस इस लेवल पे जम के खरीदारी करें, ये बहुत बड़ा इसके लिए पॉजिटिव पॉइंट है। यानी भले ही गिरावट थ्री परसेंट की हो, लेकिन जो डील है वो सारी की सारी बड़े फंड हाउस की खरीदारी की है। ये इशारा करिए कि आने वाले इसमें एक शानदार तेजी बन सकती है और स्टॉक फिर से कमाल कर सकता है। एक बार इसके पिवोट लेवल को चेक कर लेते हैं तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो थर्टीन का फर्स्ट सपोर्ट है, वैसे सपोर्ट को इसने आज टच किया। सेकंड सपोर्ट अब ट्वेल्व पॉइंट वन जीरो का है, यहाँ पे स्टॉक नहीं रुका तो फिर इलेवन पॉइंट टू जीरो तक जा सकता है बड़ी गिरावट में। पॉजिटिव माहौल बनेगा तो फोर्टीन पॉइंट एट जीरो का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार कर ले तो फिर स्टॉक आपको फिफ्टीन पॉइंट सेवन जीरो तक जाता हुआ दिखाई देगा, यानी जो पुरानी हाई है उसको तोड़ के नई हाई बनाएगा और फिर सिक्सटीन पॉइंट सिक्स जीरो तक जा सकता है, जहाँ पे पॉजिटिव संभावना बन रही है। तो कुल मिला के अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर तो अच्छा मौका है, खरीदारी करें। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर आपको अच्छा प्रॉफिट मिला थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.